इंडस्टी के सफसर सफल एक्षिन हीरो में से एक सुनली शेटी की बात करें तो जैसे कि आप से भी जानते हैं कि इनका रुतबा इंडस्टी में बाकी स्टार्स से काफी अलग माना जाता है आज भले इंडस्टी में रहते हुए बहुती कम फिल्मों का हिस्सा बन रहें लेकिन इनकी एक जलक पाने के लिए फैंस हमेशा से एकसाइटन रहते हैं इंडस्टी में इन्होंने कई सारी ऐसी फिल्में दी हैं जिन फिल्मों की खुमारी आज भी बरकरार है आज भी सुनली शेटी इंडस्टी के टॉप स्टार्स मैं से एक माने जाते हैं जिनका रुत्मा दिन परते दिन बढ़ता ही जा रहा है हाला कि सुनली शेटी के बेटे आहन शेटी का वी डेवू इंडस्टी में हो चुका है आज से कुछ महिने पहले इनकी फिल्म तडब रिलीस हुए थी जिस फिल्म ने अपने सफलता के जंडे भी गाले तडब फिल्म से डेबू करने वाले आन शेटी आज किसी पहचार की मोहताज नहीं है लेकिन इसी कड़ी में उनों ने अपने पिता को लेकर एक बड़ा खुलासा कर दिया है अब एक पिता हमेशा सही चाहता है कि उसका बेटा सफल बने और ऐसे ही चाहा सुनी शेटी की भी रही है लेकिन आन शेटी का कुछ होरी मानना है आन शेटी एक ऐसे स्टार किड हैं जो कभी नहीं चाते हैं कि उनकी डेवू फिल्म को उनके पिता सुनी शेटी प्रोड्यूस करें यानि उस फिल्म में पैसा लगाएं 2021 में तरफ से डेवू करने वाले आन शेटी नहीं जो डाला था कि शुनी शेटी करियर के शुरुवाती दुनों में उनकी फिल्मों को प्रोड्यूस ना करें आन शेटी ने इस बारे में अब खुल कर बातचित भी की है दरसल हुआ यूँ कि भी हाली में इंदुस्तान टाइम से बातचित करते हुए आन शेटी ने कहा कि मुझे नहीं लगता है कि मैं चाहता हूँ कि मैं अपने पिता को ऐसे प्रेशर देता रहूँ मुझे लगता है कि जब आप परिवार के साथ काम करते हो तो आप कही न कही प्रोफेशनलिजम खो देते हो क्यूँकि वो जो चाहते हैं आप करते हैं और उनकी बातों में सहमत होते हैं मैं नहीं चाहता कि relationship और professional life के बीच की life दूंदली पड़े आहन यहीं नहीं रुखते हैं और आगे बातचीत करते हैं कि future में अगर मेरे पिता मेरी film के producer बनना चाहते हैं तो मुझे बहुत अच्छा लगेगा लेकिन इस समय यह best होगा कि मेरा परिवार मेरे career या मैं क्या काम करता हूँ इसमें ना शामिल हो फिल्मी background से जुड़े परिवार के फाइदे पर आहन शेठी ने भी हामी भरी और इस दोरान आहन शेठी ने कहा वो अपने महनत और काबलेत के दम पर इंडस्टी में अपना नाम कमाना चाहते हैं बात कर आहन शेठी के तो उनकी डेवू फिल्म तडप अच्छा खासा रियक्शन पाने में काम्याब साबित रही हैं और इस फिल्म के जरीए उन्होंने अपना पहला गतब इंडस्टी में रख लिया है आने वाले समय में वो कई सारी बड़ी फिल्मों का हिस्सा बनना चाहते हैं लेकिन इंडस्टी में वो नाम सिर्व और सिर्व अपने महनत और काबलेत के दम पर ही कमाना चाहते हैं